Hello guys, welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. I hope आज आपने finnifty में ट्रेड करके काफ़ी प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि कल की वीडियो में हमने आपके लिए पहले ही बता दिया था कि कल मार्केट में हमारा कौन सा लेवल अचीव हो सकता है हम और हमें किस तरीके से अपनी ट्रेड लेनी है। और हम ये आपको कहने के लिए नहीं कह रहे हैं, आप जाके क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने कल की वीडियो में आपको बताया था कि हमारा ये एक डब्ल्यू पैटर्न बना हुआ है और आ, कल मार्केट ने इसकी नेकलाइन को ब्रेकआउट देने की कोशिश तो की, बट मार्केट इसका ब्रेकआउट नहीं दे सकी। और मार्केट फिर से हमारी इसका जब आज गैप अप ओपनिंग हुई थी तो इसका ब्रेकआउट दिया और वापस से इसके इस लेवल को, यानी जो ये 17,400 का लेवल था, इसको रिटेस्ट करने के बाद मार्केट हमारी यहाँ से कंटिन्यू ऊपर गई है। यानी जो हमने आपको कल इस डब्ल्यू पैटर्न का टारगेट दिया था 17,745, वो आज अचीव हो चुका है ऑलमोस्ट, क्योंकि आपको पता है कि आज मार्केट ने जो क्लोजिंग दी है वो हमारी 17,721 के पास दी है, लेकिन 17,725 तक आज मार्केट गई थी। तो हमारा ये टारगेट आज अचीव हो गया, क्योंकि ये हमने आपको कल की वीडियो में ही बताया था। अगर आपने कल की हमारी वो वीडियो देखी होगी तो I hope आज आपने डेफिनेटली अपना प्रॉफिट कमाया होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने आपको बताया था कि जो मार्केट ने कल इस डब्लू की जो ये नेक लाइन थी इसको ब्रेकआउट देने की कोशिश तो की थी, बट मार्केट ने यहाँ पर इसका ब्रेकआउट नहीं दे सकी थी और वापस से मार्केट हमारी डाउन साइड I थी। और जो ऑलमोस्ट कल को क्लोजिंग हुई थी वो 17,510 के पास हुई थी, यानी इस नेक लाइन के पास ही हुई थी। तो इस तरीके से आज हमें मार्केट में प्रॉफिट कमाने का मौका मिला। और कल की वीडियो में अपने थंबनेल में हमने बता ही दिया था पहले कि मार्केट में बड़े टाइम फ्रेम पर एक पैटर्न फॉर्म हुआ है, जिसके बेसिस पर हमें आ, अपनी मार्केट अब हमारी बढ़ सकती है, क्योंकि वो जो पैटर्न था वो हमारा मॉर्निंग स्टार का पैटर्न था, ये भी हमने कल आपको बता दिया था। और उसका जो आज आप देखें तो मार्केट ने उसका अपना हाई जब ब्रेक किया, गैप अप ओपनिंग के साथ मार्केट ने आज उसके हाई को ब्रेक कर दिया था। तो आज हमें पहले से ही ये कंफर्मेशन थी कि मार्केट में अब हमारी अपसाइड जाएगी, क्योंकि हमने आपको पहले ही ये चीज़ बताई हुई है कि जब मार्केट अपने लोअर लो में होती है तो वो अपने जिस भी टाइम वो अपने लोअर लो को ब्रेक करेगी तो मार्केट में then हमारा अपसाइड कोई मूव आएगा। और ये पैटर्न जो हमारा बना हुआ है, इस पैटर्न के बारे में तो हम कंटिन्यू लगातार तीन दिन से आपको बता रहे हैं कि ये हमारा एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न होता है और जब इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो ये पैटर्न हमारा एक्टिव हो जाता है और इसके बाद मार्केट में हमारे अपसाइड बढ़ने के चांसेस होते हैं। और इसी पैटर्न के बेसिस पर ही आज मार्केट में हमें एक बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाने का मौका मिला। तो आपको आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है मंडे के लिए कि आपको मंडे में आप किस तरीके से ट्रेड करके अपना प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंडिंग तक ज़रूर देखिएगा। और कल की जो हमने आपको बताया था, आज आप देख ही सकते हैं कि वो चीज़ हमारे लिए कितनी ज़्यादा हेल्पफुल थी, क्योंकि कल भी हमने बताया था कि आप अपनी जो हम आपको वीडियो देते हैं आप उस वीडियो को कंप्लीट देखा करें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि आपको कैसे ट्रेड लेना होता है और कैसे नहीं। चलिए फिर आज शुरुआत करते हैं अब अपनी वीडियो की। और इस वीडियो में सबसे पहले हम अपने आज की मार्केट का ही ओवरव्यू ले लेते हैं कि आज मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया, क्योंकि जो कल आपको हमने लेवल्स रिकमेंड किए थे क्या आज मार्केट के ट्रेडिंग के दौरान हमें हमारे लिए वो लेवल्स हेल्पफुल थे या नहीं। अब हम आपसे इस बारे में सबसे पहले डिस्कस करेंगे और उसके बाद जानेंगे कि Monday के लिए हमारे कौन से रजिस्टेंस और सपोर्ट होंगे जिस पर हम ट्रेड करेंगे। चलिए सबसे पहले आज की मार्केट का ही ओवरव्यू ले लेते हैं। कल की वीडियो में हमने आपको ये जो लेवल्स बताए थे, हमारा जो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहे थे वो थे 17,745 था, देन 17,670 का, फिर 17,612 का और देन 17,571 का। ये लेवल्स हमने आपको कल के रेजिस्टेंस के लिए बताए थे। और डाउन साइड के जो हमने आपको लेवल बताए थे वो थे 17,450 का और देन 17,400 का, और ये हमने आपको सपोर्ट के लिए बताए थे। तो अब देखते हैं कि क्या ये लेवल आज हमारे लिए वर्क कर रहे थे या नहीं, और साथ के साथ हम मार्केट का ओवरव्यू भी लेते रहेंगे कि आज मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड लिया और आपको किस तरीके से ट्रेड लेना चाहिए था और किस कौन कौन से टाइम फ्रेम पर हमारे कौन कौन से पैटर्न्स बने हुए थे। तो सबसे पहले आज की मार्केट की अगर बात करें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से, तो यहाँ देखें तो हमने जो आपको लेवल बताया था 17,571 का, मार्केट ने इसी लेवल का सपोर्ट लिया और देन मार्केट हमारी अपसाइड गई। तो यहाँ पर आपकी एक कॉल साइड एंट्री बन सकती थी। और उसके बाद अगर आप फिर से देखें यहाँ पर तो मार्केट में हमारे यहाँ से ये लोअर लो बने हुए, ये हमारे यहाँ से मार्केट में कंसोलिडेट हुई थी। और उसके बाद अगर फाइव मिनट के हिसाब से अगर हम इन सभी कैंडल्स को देखें तो जो कैंडल जितनी अपसाइड गई है उतनी ही वो डाउन साइड आई है, यानी हमारी मार्केट आज काफ़ी टाइम तक स्टॉप लॉस हिटिंग मार्केट थी फाइव मिनट के हिसाब से। तो फाइव मिनट के हिसाब से तो आप यहाँ पर कोई ट्रेड भी लेकर नहीं चल सकते थे, क्योंकि आप इन सभी कैंडल्स को देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा ये स्टॉप लॉस हिटिंग कैंडल्स हैं। और बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से आप लेकर चल सकते थे अपनी पुट साइड एंट्री, उसके वो हम आपको अभी बताएंगे। तो सबसे पहले तो फाइव मिनट के हिसाब से ही देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप फिर से देखें तो ये हमारा एक पैटर्न फॉर्म हुआ था 17,510 पर, जिसको हम शूटिंग स्टार पैटर्न बोलते हैं। तो यहाँ पर आप अपनी एक ट्रेड को लेकर चल सकते थे पुट साइड, तो यहाँ से आपको आसानी से एक प्रॉफिट होता 17,400 तक। ये कैंडल हमारी कॉन्टिन्यू यहाँ से आई है, यानी ये हमारे हंड्रेड पॉइंट्स हैं, यहाँ से आपको हंड्रेड पॉइंट्स कैप्चर हो सकते थे अगर आपने इस फाइव मिनट के पैटर्न्स को देखा होता तो। और हम आपको हमेशा कहते हैं कि पैटर्न्स वही फॉलो होते हैं जो रेजिस्टेंस और सपोर्ट पर बनते हैं। और इस शूटिंग स्टार पैटर्न के बारे में तो हम आपको बहुत बार बता चुके हैं कि जब भी ये पैटर्न फॉर्म हो आपको इस लेवल, इस लेवल, इस कैंडल का लो ब्रेक होने पर आप अपनी एंट्री को ले सकते हैं। तो यहाँ से हमने अपनी एक पोजीशन को बनाया था।
उसके बाद हमने अपने telegram channel पर भी अपडेट कर दिया था कि मार्केट हमारी स्टॉप लॉस हिटिंग है, या तो आप किसी लेवल के ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के बाद और आफ्टर कंसोलिडेशन के बाद आपको एंट्री लेनी है। तो यहाँ से हमारी ये मार्केट काफ़ी देर तक कंसोलिडेट थी, लेकिन हम यहाँ पर अपनी एक ट्रेड को लेकर चल सकते थे। ये देखिए यहाँ पर ये मार्केट हमारी कंसोलिडेट थी इस लेवल के बीच में, 50 पॉइंट के बीच में, और जब इस कैंडल ने, इन कैंडल्स ने इस लेवल को दोबारा से रिटेस्ट किया है तब हमारी यहाँ पर एक कॉल साइड एंट्री बननी थी। और यहाँ पर हमारा एक ये डब्लू पैटर्न भी था, ये देखें तो ये हमारा एक डब्लू पैटर्न भी था जिसका टारगेट हमारा फर्स्ट 17,510 बनना था और जो कि अचीव भी हुआ था। और दोबारा से इसी लेवल को, यानी जो ये हमारी डब्लू की नेक लाइन थी, इसको वापस से रिटेस्ट भी किया है। अभी हमने आपको बताया है कि डब्लू पैटर्न हमारा आज कितना ज़्यादा फॉलो हुआ था बड़े टाइम फ्रेम पर, जो कल बना हुआ था हमारा। ये देखिए कल के वाला जो डब्लू पैटर्न अभी हमने आपको स्टार्टिंग में बताया भी था। तो ये हमारा यहाँ पर आज बना हुआ था जिसका टारगेट हमारा साथ के साथ आ गया, क्योंकि ये फाइव मिनट का टाइम फ्रेम का था। तो अगर आपने यहाँ एंट्री नहीं ली होती तो आप यहाँ पर भी अपनी एंट्री फाइव मिनट के हिसाब से लेकर चल सकते थे, क्योंकि ये हमारा देखिए कितना अच्छा पैटर्न बना हुआ है जिसको हम मॉर्निंग स्टार पैटर्न बोलते हैं। और उसके बाद अगर देखें तो मार्केट हमारी कितनी ज़्यादा अपसाइड गई है, यहाँ पर आप देख ही सकते हैं इन सभी को। और जब ये 510 का लेवल इसने कैंडल ने ब्रेकआउट दिया तो वापस से देखें तो यहाँ रिटेस्ट भी हुआ है, तो आप रिटेस्ट पर भी अपनी एंट्री लेकर चल सकते थे, क्योंकि हम आपको हमेशा कहते हैं कि आपको जो हम लेवल्स बताते हैं उसके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होने के बाद आफ्टर रिटेस्ट आपको एंट्री लेनी होती है। तो चलिए अब यहाँ पर देखते हैं कि हमने किस बेसिस पर अपनी एंट्री ली थी। तो ये हमारा 50 मिनट के टाइम फ्रेम का चार्ट है। तो यहाँ देखें तो ये कैंडल ने आज हमारी बनाई थी, ये हमारा ग्रीन कलर का इवनिंग स्टार पैटर्न था। तो इसका जब लो ब्रेक होना था तो हमने हमको एक पुट साइड एंट्री बनाकर अपनी चलनी थी। तो यहाँ से भी हमने अपनी एक एंट्री बनाई थी और जिसका हमें पुट साइड हमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ, जिसका टारगेट हमारा 510 था। एट द मनी पर आपको यहाँ से अच्छे पॉइंट्स मिल सकते थे। और उसके बाद अगर यहाँ देखें, अगर आप अपनी ट्रेड को होल्ड करके चलते तो मार्केट में यहाँ पर हमें कितना ज़्यादा प्रॉफिट होता, क्योंकि ये देखिए हमने आपको पहले भी बताया है कि कंसोलिडेट मार्केट में भी आप प्रॉफिट कमा सकते हैं, लेकिन आपको ये देखना होगा कि जो कैंडल्स बनी हुई हैं वो हमारी हायर हायर में है या लोअर लो में है। अगर आप इन सभी कैंडल्स को देखें तो ये हमारी सभी की सभी लोअर लो में ही हैं और ये हमारी एक ट्रेंड लाइन भी यहाँ से ड्रॉ हो रही थी। ये देखिए ये हमारी एक ट्रेंड लाइन थी जो कि यहाँ पर ड्रॉ हो रही थी। हम आपको अच्छे से ये ड्रॉ करके दिखाते हैं। ये देखिए अगर आप इस कैंडल के थर्ड कैंडल पर यहाँ पर आप अगर इस ट्रेंड लाइन को लगाते तो ये देखिए जब इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता तो हमारी मार्केट अपसाइड जाती। तो आप इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके भी अपनी अपनी यहाँ पर पुट साइड एंट्री बनाकर चल सकते थे। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और उसके बाद तो हमने आपको बता ही दिया था कि मार्केट हमारी कंसोलिडेट है और कंसोलिडेट के बाद जब हमारा ये लेवल ब्रेकआउट होगा तो आपको अपनी वापस से आप अपनी एंट्री बनाकर चल सकते हैं कॉल में, क्योंकि अभी तक तो आप अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी देखें जो कैंडल्स के बेसिस पर ट्रेड करते हैं तो स्टॉप लॉस सेटिंग कैंडल्स थी। लेकिन जिसको अगर अच्छे से जो हमारी वीडियो डेली देखता है, जो समझता है प्राइस ऑफ एक्शन को, क्योंकि हम डेली बताते हैं कि प्राइस ऑफ एक्शन आपको क्या बता रहा है, तो आप यहाँ पर देखते कि लोअर लो में सारी की सारी कैंडल्स है, तो आप यहाँ से अपनी ट्रेड को लेकर चल सकते थे। और इन कैंडल्स के सभी के प्राइस ऑफ एक्शन को भी समझने की कोशिश करें तो सभी की सभी कैंडल अपर से, ये अपर से डाउन साइड बनी हुई है, यानी अप साइड से हमारा सेलिंग सेलिंग प्रेशर आया हुआ है। तो ये तरीका भी आप इस तरीके से भी इन कैंडल्स के प्राइस ऑफ एक्शन को समझ सकते थे कि ये कैंडल आपको क्या बताने की कोशिश कर रही हैं। और उसके बाद तो देखें फिर मार्केट हमारी अप साइड ही गई है, यानी जो हमारा डब्ल्यू का टारगेट कल का था 17,745 वो आज अचीव हुआ है। अब 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखें तो ये हमारा इतना अच्छा पैटर्न यहाँ पर बना था जिसको हम बोलते हैं, एक सेकेंड यहाँ पर देखिए ये डाउन साइड में हमारा एक पैटर्न फॉर्म हुआ था जिसको हम यहाँ पर मॉर्निंग स्टार बोलते हैं, लेकिन ये हमारा रेड कलर का था। जब ग्रीन कलर का होता है तो हमारा वो बेस्ट पैटर्न होता है। इसीलिए अगर यहाँ देखें तो ये जो नेक्स्ट ये हमारा बना हुआ था, ये देखिए ये बना हुआ था, तभी तो इसने इसके लेवल को ब्रेक कर दिया, यानी 17,400 के लेवल को ब्रेक कर दिया, क्योंकि ये पैटर्न हमारा रेड कलर का था। तो इतना ज़्यादा बढ़िया पैटर्न नहीं था, क्योंकि जो ग्रीन कलर का होता है वो इंडिकेट करता है कि मार्केट में अब रिवर्सल आने वाला है और इतने डाउनफॉल के बाद अब मार्केट में रिवर्स होगी। तो ये हमारा पैटर्न बना था हैमर थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से। तो इसके बेसिस पर भी आप अपनी यहाँ पर ट्रेड को लेकर चल सकते थे। तो हमने यहाँ से स्टार्टिंग से भी अपनी एंट्री ली, फाइव मिनट के हिसाब से, थर्टी मिनट के हिसाब से देखे तो यहाँ पर भी हमने अपनी एंट्री ली, क्योंकि सभी कैंडल्स के प्राइस ऑफ एक्शन को समझकर हमने पुट साइड भी अपनी एंट्री ली। और ये फर्स्ट अगर कैंडल देखे तो ये कौन सा पैटर्न है हमारा, शूटिंग स्टार पैटर्न। और इस पैटर्न के बारे में तो हम आपको बहुत बार ही बता चुके हैं, हर रोज़ बताते हैं, क्योंकि ये हर रोज़ कभी ना कभी मार्केट में बनी जाता है किसी ना किसी टाइम फ्रेम पर। अब देखिए वन हार का टाइम फ्रेम, हमने जो ये यहाँ पर अपनी एंट्री ली थी, ये इतनी सारी एंट्री ली थी, वो हमने इस पैटर्न के बेसिस पर ली थी। और ये हमारा कौन सा पैटर्न है, अभी हमने आपको बताया है, ये है हमारा मॉर्निंग स्टार पैटर्न, ये देखिए ग्रीन कलर का पैटर्न है ये हमारा, एक सेकेंड, ये देखिए ये हमारा ग्रीन कलर का मॉर्निंग स्टार पैटर्न है जो कि डाउनफॉल होने के बाद सपोर्ट पर बना है। और जब इसका हाई ब्रेक होता तो आप बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से भी अपनी एंट्री लेकर चल सकते थे। आपका स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा ज़रूर होता, ये सत्रह हज़ार चार सौ का हमारे आसपास ये स्टॉप लॉस इसका बनता, तो यहाँ से आप अपनी पोजीशन को होल्ड करके चल सकते थे और यहाँ से ही आप अपना एक बड़ा प्रॉफिट कमा सकते थे। ये देखिए ये मॉर्निंग स्टार पैटर्न हमारा बना हुआ है और यही पैटर्न हमारा अगर हम दिखाएं आपको तो यही वन डे के टाइम फ्रेम पर बना हुआ है, जो कि हमने कल ही आपको बता दिया था कि अगर इस पैटर्न का हाई ब्रेक हुआ तो अब हमारी मार्केट में अपसाइड मूव आएगा, क्योंकि हमारे जो लोअर लो हैं वो ब्रेक हो चुके हैं। तो I hope आज की technical analysis आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो ये जो सत्रह हज़ार साढ़े सात सौ का लेवल है वो हमारे लिए कल मंडे के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा, क्योंकि अगर आप इन सभी कैंडल्स को देखें, ये फोर आवर की कैंडल्स हैं, तो यहाँ पर कितनी ज़्यादा ये यहीं पर ही इस, इसने सपोर्ट लिया हुआ है, रजिस्टेंस की तरह, सॉरी रजिस्टेंस की तरह एक्ट किया हुआ है। तो ये लेवल हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मंडे के लिए। सत्रह हज़ार साढ़े सात सौ का अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो हमारी मार्केट में फिर से हमें अपसाइड मूव नज़र आएगा। वैसे तो मार्केट में बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से जो ये लोअर लो में सारी कैंडल्स बनी हुई हैं, इनका ब्रेकआउट आज यहाँ पर हो चुका है, क्योंकि ये नेक्स्ट कैंडल है जो इसके प्रीवियस कैंडल के हाई से अप साइड ही बनी है। आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। तो ये हमारे लोअर लो थे जो वो ख़त्म हो चुके हैं। चलिए अब ये जान लेते हैं कि मंडे के लिए हमारे वो कौन से लेवल्स होंगे जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने वाले हैं। तो I hope वैसे तो आपको आज की technical analysis अच्छे से समझ में आ गई होगी कि जब मार्केट हमारी स्टॉप लॉस हिटिंग होती है 15 मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से, तो आपको एक कंसोलिडेशन का वेट करना पड़ता है कि मार्केट कहीं ना कहीं कंसोलिडेट हो और उसके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के बाद हम अपनी एंट्री को बनाएं। तो ये चीज़ आपको आज समझ लेनी चाहिए थी। ये हमने अपने telegram channel पर भी अपडेट कर दी थी। आप भी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हम हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। लाइव मार्केट के दौरान जो भी कैंडलस्टिकpatterns, जो भी ट्रेंड लाइंस या मार्केट कहाँ पर कंसोलिडेट हो रही है, आपको किस तरीके से एंट्री लेनी हो है, ये सब कुछ हम आपको लाइव मार्केट के दौरान ही अपने telegram channel पर अपडेट कर सकते हैं, कर देते हैं। तो आप एक बार वहाँ पर जाकर आप खुद ही चेक कर लीजिए। जो ये वन आवर में जो ये पैटर्न फॉर्म हुआ था, इसके बारे में भी हमने आपको पहले ही बता दिया था कि ये हमारा मॉर्निंग स्टार पैटर्न बना है वन आवर में, तो आप अपनी ट्रेड को अपसाइड बनाकर चल सकते हैं आफ्टर रीटेस्ट। और ये भी जब मार्केट कंसोलिडेट हुई थी तो भी इसके बेसिस पर भी हमने आपको पहले ही ट्रेड करवा दिया था कि मार्केट हमारी जब भी कंसोलिडेट होगी आफ्टर रीटेस्ट आप अपनी एंट्री को लेकर चल सकते हैं अपसाइड। ये सब कुछ हमने आपको अपडेट कर दिया था।
और जब मार्केट डाउन साइड आ रही थी इसके बारे में भी हमने आपको पहले ही प्रिडिक्ट कर दिया था कि मार्केट में आपको भी मार्केट लोअर लो बना रही है तो आपको अपनी एंट्री को किस तरीके से लेना चाहिए। तो I hope आज की एनालिसिस आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो आप भी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो इससे पहले थोड़ा सा हम ये भी जान लेते हैं कि जो वीकली में जो टाइम फ्रेम बना है उसके हिसाब से मार्केट का अब हमारा क्या टारगेट होगा, ये भी हम पहले जान लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मार्केट में आज हमारा एक हैमर पैटर्न फॉर्म हुआ है जो कि एक डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ पर नीचे सपोर्ट पर बना है, आप इसको देख ही सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखें तो अब जो इस हैमर का हमारा जो फर्स्ट टारगेट होने वाला है वो हमारा होगा अठारह ढाई सौ का लेवल। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट है इस हैमर के पैटर्न का, क्योंकि अगर आप यहाँ पीछे से भी देखें तो ये जब हमारा ये हैमर पैटर्न बना था हमारा सितंबर में, ये सितंबर के आसपास ये हमारा बना था, तो उसके बाद भी मार्केट में हमारी एक बड़ी रिकवरी आई थी, यानी मार्केट हमारी काफ़ी ज़्यादा अपसाइड गई थी, 19,500 के लेवल तक गई थी। तो ये पैटर्न भी हमारा ऑलमोस्ट वहीं पर ही आज बना है वीकली टाइम फ्रेम पर। तो अब इसके हिसाब से भी मार्केट का जो फर्स्ट टारगेट होगा वो अठारह ढाई सौ का होगा और उसके बाद के जो होंगे वो हम आपको साथ के साथ हर रोज़ अपडेट ही कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले अब ये जान लेते हैं कि हमारे वो कौन से लेवल हैं जो हमारे लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेंगे मंडे के लिए। तो सबसे पहले जो हमारा लेवल रहेगा वो होगा हम सत्रह हज़ार आप सेवन फिफ्टी का लेवल लगाइए, क्योंकि मार्केट ने आज ऑलमोस्ट इसी लेवल के पास ही अपनी क्लोजिंग दी है और ये हमारा जो है 15 का भी ये हमारा डे हाई है। तो सत्रह हज़ार सात सौ पचास का लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा सबसे पहले। तो और उसके बाद जो होगा वो है सत्रह हज़ार सात सौ सतानवे का लेवल। तो ये है हमारा सत्रह हज़ार सात सौ सतानवे का लेवल, ये रहा सतानवे का लेवल। तो ये रहा हमारा सत्रह हज़ार सात सौ सतानवे का लेवल। तो ये लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। और उसके बाद जो हमारा लेवल है वो है सत्रह हज़ार आठ सौ सत्तर का लेवल। ये रहा हमारा सत्रह हज़ार आठ सौ सत्तर का लेवल। एक दो पॉइंट से कुछ नहीं होता, आप यहाँ लगा लीजिएगा। ये रहा सत्रह हज़ार आठ सौ सत्तर का और then है सत्रह हज़ार नौ सौ बीस का। अगर मार्केट इससे अप साइड गई तो उसके लेवल्स हम आपको अपने telegram channel पर अपडेट कर ही देंगे। तो ये है हमारा सत्रह हज़ार नौ सौ बीस का लेवल। अब डाउन साइड के लेवल्स के बारे में बात कर लेते हैं कि कौन से हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो सबसे पहले जो डाउन साइड का इंपॉर्टेंट लेवल होगा जो हमारे लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा वो है सत्रह हज़ार छः सौ बयासी का लेवल। तो ये रहा हमारा सत्रह हज़ार छः सौ बयासी का लेवल। और then हमारे लिए होगा सत्रह हज़ार छः सौ आठ का।
ये है हमारा सत्रह हज़ार छः सौ आठ का लेवल और उसके बाद है सत्रह हज़ार छः सौ सॉरी सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस का लेवल। तो ये लेवल हैं हमारे लिए जो सपोर्ट और रजिस्टेंस की तरह एक्ट करेंगे। अगर सपोर्ट की आप एक और एक और लेवल की बात करें तो वो है हमारे लिए सत्रह हज़ार साढ़े चार सौ का लेवल। ये है हमारा सत्रह हज़ार साढ़े चार सौ का लेवल। तो ये हमारे लिए सपोर्ट की तरह एक्ट करेंगे और रजिस्टेंस की तरह एक्ट करेंगे। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel. Thank you. और आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।